विदिसा जीले के गंज बासुदा में महोली गाउं में तीन बच्चों के डूबने की दुगत घटना सामने आई है बताया जा रहा है कि सुनारी ग्राम के पास केउटन नदी में तीन बच्चे नहाते समय डूब गए तीनों बच्चों के शौब बरामत कर लिए गया है मरतक बच्चों की पहचान रिशी 14 वर्ष प्रष्णा 15 वर्ष और उत्तम 15 वर्ष के रूप में हुई है तीनों बच्चे ग्राम महोली के रहने वाले थे घटना के बाद प्रसासन मौके पर पहुच गया है ग्रामिनों का कहना है कि बच्चे नहने के लिए आये हुए थे लगातार ग्रामिनों द्वारा भी तलाश जारी थी मौके पर NDRF की टीम पहुची हुई थी प्रसासन की और से आला अधिकारियों ने बताए कि घटना की जाच की जा रही है और परिवार को हर सभो साहता प्रदान की जाएगी मुख्य मंत्री मौहन यादव ने इस घटना पर दुख व्यक्ति करते वे प्रत्यक परिवार को 4-4 लाख रुपे की आर्थिक साहता देने की घोशना की है विदीशा से आसिस सहले की रिपोर्ट नदी में डूब गए उनको इस्थानी ग्रामीडों द्वारा सर्जिंग किया गया जिसमें दो बच्चे लगबग एक घंटे के अंतराल में मिल गए एक बच्चे को काफी मशक्कत के बाद इस्थानीय लोग और हमारी जो होमगाट की टीम है जिसमें हमारे जो सांसेनिक है क्रिशनपाल विजय और इनके सांद जुन्रा सिंग इन्होंने सर्च किया और तीसरे बच्चे को भी ढूंड निकालने में सफ़द्र प्राप्राप आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें